गुद बॉर्निंग एव्रिवन, समाजन सी आटी, आज का टॉपिक है कुछ ऐसे वर्द्स जो डबलो और एट से साथ होते हैं, उनका सही से उपियोग करना, जैसे वाट हो गया, हो हो गया, वैन हो गया, हूज हो गया, विच हो गया और हाव हो गया, जैसे पहले वाट, का मतलब होता है क्या, वाट यूज होता है किसी चीज के बारे में कुछन पूछने के लिए, क्या टाइम है, कितने बज़े हैं, वाट इस अ टाइम, तुम्हारे साथ क्या मामला है, यानि तुम्हारे साथ मामला क्या है, वाट इस दा मैटर विद यू, आगे क्या करें, व What is your father's job? इन सभी में आप question पूछ रहे हो किसी चीज के बारे में. अगला है when. When मतलब कब या जब. When use होता है question पूछने के लिए time के बारे में. जब आप time के लिए question पूछते हो. जैसे तुम कब आ रहे हो, तुम कितने बज़े आ रहे हो, ऐसे. पहला है तुम घर कब आ रहे हो? When are you coming home? Lunch कब है? When is lunch? इसका answer होगा. Lunch is at two o'clock. Lunch दो बज़े है. कभी-कभी पूछता है ना कि कब से? तुमने कब से morning walk start कर दी? कब से मतलब since when? आप अपनी वाइब से कहते हो, कि हम पार्टी में जाएंगे जब तुम तयार हो जाते हो. हम जाएंगे जब तुम तयार हो. Will go when you are ready. मैं UK गया जब मैं बच्चा था. I went to UK when I was a child. तो when use होता है कब और जब के इस्तिमाल के लिए. अगला है क्यों? यानि why. वाइ यूज होता है कारण पूछने के लिए. या reason पूछने के लिए. तुम रो क्यों रहे हो? वाइ और यू क्राइंग? तुम उदास क्यों हो? वाइ और यू अपसेट? उदास यानि अपसेट. अपसेट को sad भी बोलते हैं. तुम जूट क्यों बोल रहे हो? वाइ और यू लाइंग? मुझे तुमारी मदद क्यों करनी चाहिए? वाइ शुड़ा है हेल्प यू? चाहिए होता है शुड़. तुम सिगरिट क्यों पीते हो? वाइ डू यू स्मोक? स्मोक में सिगरिट भी आती है, बेड़ी भी आती है, जो भी आप इनहिल करते हो, तो वो स्मोक हो जाता है. अगला है वेर. वेर मतलब कहां? वेर यूज होता है, डारेक्शन और प्लेस के बारे में जानने के लिए. तुम कहां रहते हो? वेर डू यू लिव? वेर यूज होता है, वेर यूज होता है, लोगों के बारे में जानने के लिए. वेर यूज होता है, यानि वो लड़की कौन है, USA का राष्ट्रपती कौन है यह किसने किया दुनिया का सबसे अच्छा बॉलर कौन है या फिर दुनिया का सबसे अच्छा बैच्छा बैच्छमन कौन है अगला है HOW HOW मतलब कैसे HOW यूज होता है किसी चीज की कंडिशन जानने के लिए या कोई चीज कैसे होती है तुम कैसी हो यह मशीन कैसे काम करती है तुमारी दादी कैसी है यह पैरेंस के नास्क कि तुमारी पहली क्लास कैसी रही तुम अब कैसा महसूस कर रहे हो अगला है विच विच यानि कौन सा विच यूज होता है जैसे सपोज कई चीजे हैं तो उन में से एक चीज के बारे में जानने के लिए आपसे कोई कुश्चन कर रहा है तो विच यूज करेगा जैसे इन में से कौन सा स्कूटर आपका है ओके विच स्कूटर इस यूज ऐसे ही तुमारी बाइक कौन सी है विच बाइक इस यूज कौन सी बिल्डिंग उची है विच बिल्डिंग इस टॉलर तुम्हारा मनपसंद रंग कौन सा है विच इस यूर फेवरिट कलर अगला है whose whose मतलब किसका whose use होता है किसी चीज के ओनर के बारे में जानने के लिए जैसे यह डॉग किसका है whose dog is this यह किसकी गलती है whose fault is this चलिए students आज हमने WH words cover किये अगली बार आते हैं कुछ नाया लेकर और इन sentences की आप एक दूसरे के साथ practice करिए like, subscribe and share बिल्कुल करिए अगर आपको यह वीडियो पसंद आए thank you so much and take care